क्या आप लोगों ने अब सोचा है कि मुझे क्या करना है? सेम उसी तरीके से चलना है जैसे चल रहे थे, क्योंकि अभी तक हम सिर्फ और सिर्फ तैयारी पे फोकस कर रहे थे, लेकिन अब समय को ध्यान में रखते हुए, एक्यूरेसी को ध्यान में रखते हुए SSC JE को एक ही अटेम्प्ट में क्लियर करना है, या ऐसे स्टूडेंट जो पहले से तैयारी कर रहे थे, लास्ट टाइम अपनी गलतियों की वजह से रह गए थे, या किसी अपनी, कई बार ऐसा हो जाता है अनफॉर्चुनेटली एग्जाम में इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, उस वजह से रह जाते हैं। तो इस बार ऐसी गलती नहीं करनी है और उस चीज के लिए engineers wallah की टीम आप लोगों के लिए एक बहुत ही शानदार सीरीज स्टार्ट कर रही है, जिसमें हम आपको स्ट्रेटेजिकल चीजें बताएंगे, हम आपको बताएंगे कि पढ़ाई के साथ-साथ किन चीजों को करने से आपकी एग्जाम की तैयारी अच्छी हो सकती है, सिलेक्शन हो सकता है, और कौन सी चीजों को अवॉइड करना बहुत जरूरी है अगर आप एक बार में ही सिलेक्ट होना चाहते हैं SSC JE के अंदर। ये सारी वीडियो जो उन सभी स्टूडेंट के लिए है जो फर्स्ट टाइम तैयारी कर रहे हैं, जो कॉलेज के साथ में तैयारी कर रहे हैं, जिन जो अभी एलिजिबल हैं इस एग्जाम के लिए, और उन स्टूडेंट के लिए भी जो शायद लास्ट टाइम किसी रीजन से रह गए थे और इस बार वापस से सेम एनर्जी और जोश के साथ में इस एग्जाम को, अ, क्रैक करना चाहते हैं। तो मेरे साथ में है आपके प्यारे फैकल्टीज और बहुत ही एनर्जेटिक फैकल्टीज यशवंत सर और कृष्णा सर, और अपनी अपनी एक्सपर्टीज के अकॉर्डिंग आपको बताएंगे कि आप लोग कैसा फील कर रहे हैं और आप लोगों की आगे की SSC JE 2023 के लिए रणनीति कैसी होनी चाहिए। तो मैं चाहूंगा कि सर आपको बहुत अच्छे से बताएं और आप रिलेट कर पाओगे सच में कि हाँ, ये सच में सर प्रॉब्लम हमारे साथ में फेस कर रहे हैं और इससे कैसे हमें ओवरकम करना है। ये पहला वीडियो नहीं है, लगातार वीडियो आते रहेंगे, आप लोग बस बने रहना engineers wallah के साथ और एक बहुत ही एनर्जेटिक सी बातें हमारे साथ में करते रहना और कमेंट बॉक्स में हमें बताते रहना कि आप लोग कैसी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। हम लोग इंतजार करेंगे आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स का। ठीक है, तो हम लोग शुरू करते हैं।
तो सर जैसा कि पता है जो SSC JE का एग्जामिनेशन डेट आउट हो गया है और सबको लगता है क्योंकि अपन लोग सब लोग इंजीनियर है, जब मुझे ये एग्जैक्ट डेट पता चल जाता है ना सर, उसके बाद तो हम कुछ भी करने के लिए रेडी हो जाते हैं, क्योंकि इस बार मुझे एग्जाम को क्रैक ही करना है।
बिल्कुल सर।
तो बच्चे के दिमाग में जो है ना यही चीजें चल रही है सर। और बच्चे जो है ना अचानक से बच्चों को पता था सर ये कैलेंडर आउट हुआ था तो बच्चों को ये पता था जो अक्टूबर में पेपर होने वाला है, लेकिन ये नहीं पता था अक्टूबर के किस तारीख को पेपर होगा।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
लेकिन अब बच्चों को ये पता चल गया जो नाइन टेन इलेवन इस तीनों डेट को जो है हमारा पेपर होने वाला है।
एग्जैक्टली
तो अब आप ये बताइए सर, जो क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए जिससे कि बच्चे इस एग्जाम को फर्स्ट टाइम में ही क्रैक कर ले।
बिल्कुल सर। बिल्कुल सर, बहुत सही आपने बोला कि अभी तक जो है, अभी तक जितने भी स्टूडेंट्स थे जो SSC JE या फिर किसी भी स्टेट AE JE से मतलब तैयारी कर रहे थे और हमसे जुड़े भी थे, वो उनको अभी कोई डायरेक्शन नहीं मिल पा रहा था।
बिल्कुल। बिल्कुल सर,
अभी तक वो उसी होप में थे कि सर आरआरबी की वैकेंसी आ जाएगी, जैसे जेके डबल एस बी की वैकेंसी आ जाएगी, बिहार के अंदर कोई JE की वैकेंसी आ जाएगी।
यस, बिल्कुल सर, बिल्कुल सर,
इस तरह से काफी सारी चीजें उनके दिमाग में, मतलब कोई डायरेक्शन नहीं था कि हमें जाना किस तरफ है।
आपने जैसे बताया कि सर notification आ चुका था SSC JE का, ठीक है, तो हमें ये पता जरूर था कि सितंबर से अक्टूबर के बीच में आपके पास जो है एग्जाम होने वाला है, बट क्या एग्जैक्ट डेट पता थी?
यस यस
नहीं पता थी। तो ये notification आपका कल ही आया, जब हमने एग्जैक्ट डेट हमें पता चली कि 9, 10 और 11 अक्टूबर को आप लोगों का SSC JE का प्रीलिम्स यानी पेपर वन वो कंडक्ट होने वाला है।
नहीं। बिल्कुल सर।
इसका मतलब ये प्लानिंग जो है, वैसे तो हम आप लोगों के लिए प्लानिंग बहुत पहले से कर रहे थे। आपके जो सारे बैचेस हैं, जो बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं पेड और फ्री कोर्सेज के अंदर, उन्हें पता है कि हमारे सारे जो कोर्सेज हैं वो आपके सितंबर के एंड तक या अक्टूबर के बिगिनिंग में कंप्लीट हो रहे हैं। तो ये हमें पहले से अंदाजा था कि एग्जाम डेट लगभग यही रहने वाली है।
बिल्कुल सर।
लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात है सर कि पढ़ाई करते वक्त आपको चाहिए एक इनर ट्रिगर, एक आपको चाहिए मोटिवेशन कि यार मुझे किस डायरेक्शन में, अगर आपको सामने मंजिल दिख रही हो तो आपको भागने में मजा आता है सर, ठीक है।
यस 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 बिल्कुल सर।
धुंधला धुंधला सा लगता है ना तो पहुंच नहीं पाते, मन नहीं करता है, आपका सेल्फ मोटिवेशन कहीं ना कहीं डाउन हो जाता है।
बिल्कुल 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 सर।
तो ये हमारा जो सेशन है वो यही है कि आगे की रणनीति क्या है SSC JE 2023 को लेकर, and never give up on yourself, ये हमारा मोटो हमेशा से रहा है।
यस
आप अगर अपने आप से ही गिव अप कर दोगे तो आप रेस से वैसे ही बाहर हो जाओगे, ठीक है। तो हमेशा जीतता वही है जो कभी गिव अप नहीं करता है, जो हार नहीं मानता है, उसी की जीत होती है सर, ठीक है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल।
अब बात रही सर आगे की रणनीति की कि क्या स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए स्टूडेंट्स को।
बिल्कुल सर। हाँ, क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए जिससे कि बच्चे फर्स्ट टाइम है, जो बच्चे की बच्चे का कैटेगरी है सर, कुछ बच्चे ऐसे हैं ना सर जो पहले से preparation कर रखे हैं और कुछ नंबर से कुछ इंटरव्यू में प्रॉब्लम हो गया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम हो गया, मेंस का पेपर अच्छा नहीं हुआ, तो उसके वजह से वो लैग कर गए।
बिल्कुल बिल्कुल सर,
कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने preparation तो कर रखा है, मतलब सारे सिलेबस पढ़ रखे हैं, लेकिन उसको सर इस बार एग्जाम में प्रीलिम्स में अच्छा स्कोर नहीं आया, मेरा कट ऑफ पार नहीं हुआ सर, वो बच्चे भी इस बार पेपर देंगे। और एक ऐसे बच्चे हैं ना जो पूरा पूरी फ्रेश बच्चे हैं सर, वो पहली बार चीजों को प्लान कर रहे हैं, पहली बार पढ़ रहे हैं और हमारी टीम के साथ जुड़े हुए हैं या किसी भी तरह से कहीं पे भी पढ़ाई कर रहे हैं, मतलब वो फ्रेशर बच्चे हैं।
बिल्कुल
तो सर आप तीनों बच्चों को गाइड कीजिए जो क्या बेस्ट स्ट्रेटजी होना चाहिए जिससे कि हम आगे के दिन जो है, जो लगभग 130 डेज 140 डेज के अप्रोक्सीमेट है सर, उसको बेस्ट वे में एंगेज कर पाए और इस एग्जाम में जो पेपर वन चल रहा है ना उसमें अच्छे स्कोर को ला, ला पाए।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल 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 सर। सर आपने बहुत बढ़िया तरीके से एड्रेस किया इस चीज को कि कैटेगरी वाइज स्टूडेंट है। देखो अगर मैं ये बोल दूं आप लोगों को कि ये पर्टिकुलर सेट ऑफ पॉइंट्स हैं और ये जाके आप फॉलो कर लो, तो हो सकता है वो सेट ऑफ पॉइंट जो है सब तरह के बच्चों के लिए एप्लीकेबल ना हो, ठीक है, बिल्कुल क्लियर है, क्योंकि हर बच्चा जो है वो अलग-अलग स्टेज ऑफ preparation के अंदर है, ठीक है।
यस सर, बिल्कुल।
और आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना भी है कि आप कौन सी स्टेज ऑफ preparation के अंदर हो, ठीक है।
यस
तो अलग-अलग स्टेज ऑफ preparation में बच्चे होते हैं। एक बच्चा वो है जो पिछले तीन साल से तैयारी कर रहा है या चार साल से तैयारी कर रहा है, और एसएससी में जैसे हमें पता है दो स्टेजेस में पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू।
बिल्कुल सर, यस
जो प्रीलिम्स में उसने बहुत अच्छा किया, लेकिन मेंस में कहीं ना कहीं because of answer writing वो पीछे रह गया, उसके मार्क्स कुछ ना कुछ कट गए और वो अपना रेस से बाहर हो गया।
यस बिल्कुल सर, बिल्कुल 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 सर,
सर कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हो सकते हैं जिसने प्रीलिम्स क्वालिफाई किया हो, मेंस क्वालिफाई किया हो, लेकिन फाइनल पीडीएफ में नाम नहीं आ पाया because of the high merit, ठीक है।
यस यस बहुत सारे बच्चे हैं, यस हाँ बहुत सारे बच्चे हैं, बिल्कुल सर,
नाम होता है सर, बहुत सारे स्टूडेंट मेरे भी हैं जो नहीं अनफॉर्चुनेटली रह जाते हैं एक नंबर या दो नंबर से।
बिल्कुल सर,
सर बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी सेकंड तरह के स्टूडेंट वो होते हैं जो अभी अपकमिंग कहीं ना कहीं पढ़ रहे हैं, लेकिन उनका सिलेबस तो कंप्लीट है, थ्योरेटिकल तो उनका कंप्लीट है, न्यूमेरिकल प्रैक्टिस भी उन्होंने कर ली है, लेकिन एग्जाम का एक्सपोजर नहीं है, उन्होंने कभी एग्जाम दिया नहीं है, उन्हें पता नहीं है एग्जाम देना कैसे है।
यस यस बिल्कुल। यस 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 सर
क्या पढ़ना ही सफिशिएंट है?
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
बिल्कुल नहीं, सिर्फ पढ़ना ही सफिशिएंट नहीं होता है, एग्जाम अटेम्प्ट कैसे करते हो, आपका ब्रेन, आपका इंटेंशन कैसा है, आप किस तरह से टारगेट को अचीव करने की कोशिश कर रहे हो, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
यस बिल्कुल सर।
इसके अलावा सर तीसरा बच्चा जिसने आपने बहुत बढ़िया बताया कि फ्रेशर्स, मतलब बिल्कुल ही एकदम नए स्टूडेंट्स जो हमारे साथ काफी जुड़े हैं, अशोका बैच ए से भी जुड़े हैं, बी से भी जुड़े हैं, और उनके लिए अभी हम डेडिकेटेडली इंजीनियर्स बैच भी लेके आ रहे हैं, जिसमें आपके बहुत सारे स्टूडेंट्स वहां भी आप जुड़ोगे तो आपको आइडिया लगेगा कि कंप्लीटली इन चार महीनों में आपको किस तरह से स्ट्रेटेजिकली प्रिपेयर करना है, उसके बारे में हम बातचीत करेंगे।
यस सर बिल्कुल।
तो सर फ्रेशर्स स्टूडेंट, क्योंकि उनके पास क्या प्रॉब्लम रहती है, उनका ना कंटेंट प्रिपेयर है, ना उनका प्रैक्टिस है, ना उनको एग्जाम का एक्सपोजर है, तब वो क्या करेंगे ऐसे सिचुएशन में?
बिल्कुल। बिल्कुल सर। यस बिल्कुल। यस
करेंगे क्या ऐसी सिचुएशन में? क्या कम टाइम में एग्जाम नहीं निकल पाएगा? अरे बिल्कुल निकालना है, ये आखिरी मौका मान के आपको काम करोगे तब SSC JE निकलेगा।
यस सर यस
ठीक है, ऐसा नहीं मानना है कि मैं तो फ्रेशर हूं, मैं तो दूसरे साल निकालूंगा, कि हमें चार साल की योजना बनानी है, ये सब नहीं करना है।
बिल्कुल।
आपको भी उसी, उसी तरह निकालना है जो तीन साल से प्रिपेयर कर रहा था, आप भी उसी के कॉम्पिटिशन में हो, तो करोगे क्या, कैसे करोगे, किस तरह से करोगे?
बिल्कुल सर।
सबसे पहले आपको करना पड़ेगा सर सिस्टमैटिक कंटेंट।
यस
बिना कंटेंट पढ़े, बिना आपका सिलेबस कंप्लीट किए नहीं हो पाएगा।
पॉसिबल ही नहीं है सर, पॉसिबल ही नहीं है।
और उसके बाद, उसके बाद भी सर, जैसे अभी देवेश सर ने बताया था कि हम बहुत सारे सेशंस लेके आएंगे, तो मैं स्ट्रेटेजिकली सेशंस काफी सारे आपके पास आएंगे कि उन फ्रेशर्स बच्चों को कौन-कौन से सब्जेक्ट्स को भी टारगेट करना है, जरूरी नहीं है मैक्सिमम स्कोर कहां से आ सकता है, क्योंकि हमारी इतने सालों की मेहनत है इन एग्जाम्स के पीछे, हमें पता है, हमने सारी चीजें पढ़ी हैं हर तरीके से, हमें पता है आपको क्या नहीं पढ़ना है।
यस यस मैक्सिमम स्कोर क्या हासिल होता है? यस बिल्कुल सर। यस
और ये अगर कोई लास्ट मोमेंट में बता देना कि बेटा इस रास्ते मत जाओ, यहां चले जाओ, जल्दी पहुंच जाओगे, तो उससे बढ़िया और कोई मेंटरशिप नहीं हो सकती आप लोगों के लिए।
यस सर बिल्कुल सर बिल्कुल
बिल्कुल सर, तो फ्रेशर्स के लिए सबसे पहला है कंटेंट सिस्टमैटिक।
यस
उसके लिए आपको पता है पूरी engineers wallah की डेडिकेटेड टीम है, इंजीनियर्स बैच लॉन्च किया है। इंजीनियर्स बैच में सिस्टमैटिक वे में आपके पास पूरा कंटेंट मिल जाएगा। ये वो वक्त है जब आप एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते।
यस बिल्कुल सर।
सर चार महीने या मुश्किल से तीन साढ़े तीन महीने आपके पास है, चार महीनों के अंदर आप एक्सपेरिमेंट के स्टेज में नहीं हो, चार महीनों के अंदर आपको डेडिकेशनली रिजल्ट ओरिएंटेड काम करना पड़ेगा।
हाँ बिल्कुल इतना ही टाइम है हमारे पास। हाँ।
तो रिजल्ट ओरिएंटेड के लिए बिना किसी कॉम्प्रोमाइज के, बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के, और आपको किसी ना किसी की मेंटरशिप पे भरोसा रखना पड़ेगा सर, तभी आप कर पाओगे।
यस बिल्कुल सर बिल्कुल।
आप ये नहीं कह सकते कि मुझे मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पे जाके या मल्टीपल जगह पे जाके या मल्टीपल कंटेंट पे जाके मैं डिस्ट्रैक्ट होता रहूं, उतना समय नहीं है बेटा आपके पास।
हाँ बिल्कुल सर।
अगर आप फ्रेशर हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक मेंटरशिप को होल्ड करना पड़ेगा। वो चार महीने उन्हीं को फॉलो करो लास्ट मोमेंट तक, और बिल्कुल आपका जो है SSC JE clear out हो जाएगा।
यस सर मतलब बात कहने का ये हुआ, अगर कोई फ्रेशर बच्चा है ना या कोई भी बच्चा जो जो एक बार एग्जाम दे रखा है, प्रीलिम्स क्वालिफाई नहीं किया, मेंस के वजह से नहीं हुआ, कुछ भी मतलब रीजन है उसको, तो सबसे पहला काम यह है जो आपको फोकस करना पड़ेगा, और फोकस उस पर करना पड़ेगा ना जिस एग्जाम को आप क्रैक करना चाहते हो।
बिल्कुल। बिल्कुल।
इसके अलावा आपको इधर उधर भटकना नहीं है। अगर आप भटक गए ना बेटा तो सिंपल सी बात है, आपका फोकस बिगड़ा मतलब आपका जो डेस्टिनेशन है वो पक्का डिफरेंट हो जाएगा और आप इस एग्जाम को क्रैक नहीं कर पाओगे।
बिल्कुल।
अब सर सबसे बड़ी बात ये होती है ना, बच्चे तैयारी तो कर रहे हैं सर, सभी लोग तैयारी करते हैं, सभी लोग अपना बेस्ट एफर्ट भी डालते हैं, लेकिन एक चीज मिस कर जाता है बच्चा सर।
बिल्कुल।
बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, सारे बच्चे पढ़ रहे हैं, जो यूट्यूब से पढ़ रहे हैं, जो कहीं भी किसी भी प्लेटफॉर्म पर पढ़ रहे हैं सर, लेकिन एक चीज बच्चा लैक करता है, ये होता है टेस्ट सीरीज।
बिल्कुल सर।
क्योंकि सर सारा कंटेंट पढ़ लिया, क्योंकि अल्टीमेटली एग्जाम में जाके क्या करना है, क्वेश्चन बनाना ही तो है, और क्वेश्चन बनाने के लिए क्या करना है, टाइम मैनेजमेंट करना है।
क्वेश्चन बिल्कुल बिल्कुल।
और सभी बच्चों को पता है SSC JE एग्जामिनेशन में जितने भी क्वेश्चन आएंगे, आपको अगर पर क्वेश्चन टाइम ऐड करोगे ना, टाइम बैठ के कैलकुलेट करोगे ना, तो 36 सेकेंड ही मिलता है, ओनली 36 सेकेंड।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब सर ये आप बताओ जो बेस्ट टाइम मैनेजमेंट क्या होगा, इसके लिए बच्चों को क्या करना चाहिए जिससे कि बच्चे एग्जाम में जाने के बाद टाइम को अच्छे से मैनेज कर पाए, क्योंकि वहां पे टेक्निकल भी सब्जेक्ट आएंगे, वहां पे नॉन टेक के दो सब्जेक्ट आने वाले हैं जिसमें जीके जीएस भी है, रीजनिंग भी है 50 मार्क्स का, उसको कैसे सर क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए बच्चों को जो उस एग्जाम में मैक्सिमम स्कोर कर पाए सर?
बिल्कुल सर, बहुत सही बात कही सर आपने। टेस्ट सीरीज, ठीक है, टेस्ट सीरीज एक ऐसा एक ऐसा बाण होता है, एक ऐसा आपके पास शस्त्र होता है जिसको अगर आपने सही से यूज कर लिया तो आप बिल्कुल सही टारगेट पे पहुंच जाओगे। क्लियर है? अब टेस्ट सीरीज में सर, लेकिन ऐसा है कि टेस्ट सीरीज में लोग भटकते बहुत ज्यादा हैं, ठीक है, टेस्ट सीरीज भटकते बहुत ज्यादा है।
बिल्कुल सर,
लोग ये सोचते हैं, बहुत सारे बच्चे मिसगाइडेड हैं इस चीज को लेके कि अगर मैं बहुत टफ क्वेश्चंस कर लेता हूं तो एसएससी तो यूं निकल जाएगा।
यस,
बच्चे इस तरह से दिमाग लगाएंगे कि अगर मैं मल्टीपल कॉन्सेप्ट में उलझे हुए क्वेश्चंस कर लेता हूं, कर लेता हूं तो मेरा तो एसएससी निकल गया, अगर मैं गेट के क्वेश्चंस कर लूं तो मेरा एसएससी निकल जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अरे एसएससी नहीं, ऐसे नहीं निकलता है। एसएससी हर एग्जाम का अपना तरीका है, हर एग्जाम की अपनी रणनीति है। SSC JE की रणनीति अलग होती है, गेट की रणनीति अलग होती है। तो आपको बहुत ज्यादा, आपको वही टेस्ट सीरीज, उस तरह की टेस्ट सीरीज को फॉलो करना पड़ेगा जो उस लेवल को मैच करता हो जो आपके एग्जाम के लेवल है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
जो एग्जाम का लेवल है उसके लेवल के क्वेश्चन सर बार बार अगर प्रैक्टिस करोगे तो सबकॉन्शियस माइंड में आपका टाइम मैनेजमेंट ऑटोमेटिकली बैठने लगेगा, ठीक है।
यस, बिल्कुल सर, बिल्कुल। बिल्कुल सर,
उसके अलावा भी और भी टाइम मैनेजमेंट किस तरह से किया जाता है, कैसे स्कोर करोगे, इसके लिए भी बहुत सारे स्ट्रेटेजिकल सेशंस हम आगे आने वाले समय में लेके आएंगे आप लोगों के लिए।
बिल्कुल
जैसे जैसे एग्जाम पास आएगा वैसे वैसे हम सेशंस का नंबर ऑफ सेशंस भी आपके लिए बढ़ाते चले जाएंगे, क्योंकि हमें पता है कि हमारा बच्चा किस पॉइंट पर अटकने वाला है, हमारा बच्चा किस जगह पे दुखी होने वाला है, कहां वो फंसेगा। क्योंकि जैसे सर ने बताया कि तैयारी सब लोग कर रहे हैं लेकिन सिलेक्शन कुछ लोगों का ही होगा, ठीक है। अब वो कुछ लोग वो होंगे जो एक मेंटरशिप को होल्ड करके रखेंगे, जो एक मेंटरशिप को टोटल फॉलो करेंगे और पूरा अपना पूरा अपना जी जान लगा देंगे उस सपने को लेने के लिए जो उन्होंने देखा है, जो इंजीनियर बनने का सपना उन लोगों ने देखा है, सरकारी इंजीनियर बनने का।
बिल्कुल बिल्कुल यस सर, बिल्कुल। तो सर अब मैं बुलाना चाहूंगा देवेश सर को और मैं ये जानना चाहूंगा, आइए देवेश सर, अब बहुत सारे बच्चों का मैसेज आता है, हमारे पास ही मैसेज आता है सर, आपके पास भी जरूर मैसेज आया, क्योंकि अभी जो आया है ना एग्जामिनेशन डेट, तो बच्चे बहुत ज्यादा पैनिक कर गए हैं सर।
जी। हम्म। जी।
और वैसे बच्चों को गाइड कीजिए आप जो फ्रेशर है, जो पहली बार सिलेबस पढ़ रहे हैं, जैसे अपने जो अशोका बैच है ए बी सी उससे जुड़े हुए हैं या किसी अदर प्लेटफॉर्म पे भी पढ़ रहे हो, तो सर उस बच्चे को आप गाइड कीजिए जो उसको क्या करना है और क्या नहीं करना है, जो ये होपलेस ना हो सर, उसके लिए जरूर सर कुछ आप सजेशन दीजिए बच्चों को।
हम्म। जी। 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 बिल्कुल सर, वैसे तो हम आगे बहुत सारे सेशन लेके आएंगे इन चीज़ों से रिलेटेड, लेकिन चार पॉइंट मैं ऐड करना चाहूंगा।
बिल्कुल।
हालांकि ये चार पॉइंट आपको यशवंत सर और कृष्णा सर की बातों में मिल गए होंगे।
बिल्कुल।
आप अगर फ्रेशर स्टूडेंट हैं तो सबसे जो मेन चीज होती है वो होती है स्टडी मटेरियल। स्टडी मटेरियल नहीं होगा तो कॉन्फिडेंस वैसे ही लूज हो जाएगा। आप ना चार दिन अपनी किताबों को अपने से दूर करके एक बंद लॉक में कर दी, लॉक कर दीजिए, ठीक है। आप खुद अगर रिमाइंड करने की कोशिश करेंगे ना, कॉन्फिडेंस लूज हो जाएगा, क्योंकि हम हैबिट हो चुकी है ना किताबों के साथ रहने की। तो books, content, study material complete होना चाहिए अब इस टाइम पर बहुत जरूरी है।
बिल्कुल सर।
दूसरा, आप लोगों को मैंने बताया और सर ने भी बताया कि यूट्यूब पर या अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पर अभी बहुत ज्यादा फ्लूइडिटी है, तो जितनी फ्लूइडिटी होती है कंफ्यूजन भी उतना ज्यादा बढ़ता चला जाता है।
यस बिल्कुल सर, बिल्कुल।
तो अगर उस फ्लूइडिटी से बचना है तो एक मेंटोरशिप पे, एक पे भरोसा करें। आप जहां भी पढ़ रहे हैं, जैसे भी पढ़ रहे हैं, this video is not only for the engineers wallah student, this video is, uh, will going to the across the India, पूरे इंडिया की तरफ जाएगा।
for all, हाँ यस बिल्कुल बिल्कुल
और हर एक बच्चे के लिए मैं कहना चाहता हूं कि आप इस फ्लूइडिटी के ट्रैप से थोड़ा बचें। एक जगह जाकर जो आपको लग रहा है, अब हम आपसे कोई गलत बात तो नहीं कर रहे हैं, we are just encouraging you, we are just motivating you कि इस टाइम पर बेटा आपको जरूरी है इस चीज को समझना कि ये पांच महीने अगर बहाना लगाते रहोगे, नहीं करोगे चीजों को, और मैं बताता हूं आपको कि चार महीने में एक फ्रेशर बच्चा भी नो डाउट एक एग्जाम को निकाल सकता है।
yes yes बिल्कुल सर, बिल्कुल सर।
आप लोग भी उस चीज की एक मिसाल कायम कर सकते हो अगर आप लोग सच में एक सीरियस पर्सन हो, सीरियस एक एस्पिरेंट हो, तो आप लोगों को बिल्कुल तकलीफ नहीं होगी। एक सबसे पहले आप लोग ना क्या करो, जो सिलेबस है ना उसी के अकॉर्डिंग पढ़ना शुरू करो।
यस।
प्रैक्टिस क्वेश्चन ज्यादा करें, क्योंकि एग्जाम के अंदर बेटा थ्योरी नहीं आएगी, क्वेश्चन प्रैक्टिस ही आएगी। क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे वही रियल लाइफ में स्क्रीन के सामने दिखने वाला है। ऑफलाइन के साथ साथ online question practice is must, क्योंकि ऑनलाइन अगर आपने क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करी ना तो रियल लाइफ में तो आपको ऑनलाइन स्क्रीन के सामने ही सीबीटी मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, तो उसकी तैयारी मस्ट है। और तीसरी चीज ये है कि अभी अगर बहुत सारे बच्चे जो अभी शुरू करेंगे ना तो वो सात से आठ दिन के बाद में ना ड्रॉबैक कर लेंगे, पीछे हट जाएंगे।
बिल्कुल सर। बस ये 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 यस यस
लेकिन आपको वो नहीं करना है, क्योंकि अगर आप लोग थोड़ा सा बहुत अच्छे तरीके से खुद को समझने की कोशिश करोगे, थोड़ा सा अपनी लिमिट्स को पुश करोगे, तो डेफिनेटली एग्जाम आपके लिए बना हुआ है, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये जो हमारी सारी बातें हैं उनमें सिर्फ एक ही बात है कि स्ट्रैटेजी का मतलब होता है कि अब हजार चीजों से दिमाग हटा के सिर्फ एक गोल पे फोकस करना।
यस सर। बिल्कुल सर, बिल्कुल सर,
पांच साल बाद आप अपने आप को कहाँ देखते हो, दस साल बाद अपने अपनी अपनी जो लाइफ है उसको कितना लग्जीरियस चाहते हो, कितना माइंड को फ्री रखना चाहते हो बाकी की टेंशन से, क्योंकि अपने आसपास के पड़ोस में, मोहल्ले में, घरों में, अपनी सोसाइटी में, अपनी फैमिली में देखा होगा कई सारे लोग जो नहीं कर पाए किसी रीजन से, या तो फाइनेंशियली रीजन से या किसी रीजन से पढ़ाई नहीं कर पाते, वो कितने पैनिक होते हैं, उनको कितनी टेंशन होती है अपनी लाइफ में। तो बेटा पांच साल बाद अपने आप को आप कहाँ देखते हो, ये चीज जिस दिन आपके माइंड में रहेगी डेफिनेटली आप लोग अपने करियर के लिए बहुत सीरियस हो जाओगे और ये एग्जाम चार महीने में क्या तीन महीने में भी क्रैक कर लोगे, ठीक है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, सारी चीजें, हाँ बिल्कुल।
तो मेरे हिसाब से सर हमने सारी चीजों को कवर कर लिया है, ठीक है
अब बच्चों का जो भी डाउट होगा ना, आप जिस तरह का सेशन डिमांड करते हो, मतलब आपके मन में इस वीडियो को देखने के बाद हो सकता है बहुत सारे क्वेश्चन आए होंगे, आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है आपने देखा और हम लोगों ने कुछ क्वेरी आप लोगों से किया भी है, कुछ क्वेश्चन भी आप लोगों से किया है, उसका भी रिप्लाई डेफिनेटली आप लोग देना।
जी।
और हम लोग ये एक सेशन प्लान नहीं किया, इसका पूरा सीरीज चलने वाला है और ये सभी ब्रांच के लिए आएगा, not only civil, not only electrical, not only mechanical, ये सभी बच्चों के लिए। आप अगर SSC JE का एस्पायरेंट हो, SSC JE का preparation कर रहे हो, तो आप सभी बच्चों के लिए ये सीरीज बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। और ये जर्नी का स्टार्ट आज से हो चुका है और ये जर्नी में हम आपको सिलेक्शन तक लेके जाएंगे, नॉट ओनली प्रीलिम्स, प्रीलिम्स के बाद मेंस, मेंस के बाद जो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या करना है, नहीं करना है, क्या चीजें आपको पीछे हटा देता है, जो सिलेक्शन से दूर लेके जाता है, सारी चीजों के बारे में मैं बात करने वाला हूं। बस आप जुड़े रहिए, चीजों को प्यार देते रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाइएगा। फिर मिलता है नेक्स्ट एपिसोड में नेक्स्ट किसी डिस्कशन के साथ। तो लास्ट में मैं आपको यही बोलना चाहूंगा, इंजीनियर साहब बनाने वाला आपका अपना engineers wallah.
आपका अपना engineers वाला।
Thank you, thank you so much.